Hello students, welcome to Padho India. आज हम करेंगे क्लास फिफ्थ की जो हमारी SST की किताब है हमारी दुनिया, उसका पार्ट नंबर 11 जिसका नाम है संचार। इसमें हम संचार के विषय में पढ़ेंगे कि संचार क्या होता है, संचार कैसे किया जाता है। पाठ की शुरुआत होती है गोपी और उसके दादा से। गोपी के दादाजी ने एक गाय पाल रखी है, उसके एक बछड़ा है। एक दिन गोपी ने देखा कि बछड़े के ऊपर धूप आ गई है, उसके आसपास छाया नहीं थी। गर्मी से परेशान बछड़े ने आवाज़ निकाली, मुआ। तभी गाय ने भी आवाज़ निकाली। साथ ही बंधी हुई गाय बछड़े की ओर जाने को जोर लगाने लगी। जब गोपी के दादाजी ने बछड़े को छाया में बांध दिया तो गाय भी चुप हो गई। फिर क्या था, गोपी ने दादाजी से प्रश्नों की झड़ी लगा दी। मतलब गोपी दादाजी से प्रश्न पे प्रश्न पूछे जा रहा था। दादाजी से गोपी ने जाना कि पशु पक्षी भी हमारी तरह एक दूसरे से बात करते हैं, पर हम उनकी बातें समझ नहीं पाते हैं। तो इन लाइनों से बच्चों हमें पता क्या चला कि बछड़ा और उसकी माँ जो गाय थी वो भी आपस में बात कर रहे थे, लेकिन हम उनकी भाषा को समझ नहीं पा रहे थे। जब हम किसी को कुछ संकेत देते हैं तो इसे संचार कहते हैं। एक पक्षी जब दूसरे पक्षी को आने वाले खतरे या फिर कहीं भोजन पड़े होने की सूचना चींची की आवाज़ करके देता है तो इसे भी संचार कहते हैं। मतलब उस पक्षी ने दूसरे पक्षियों को अपनी बात पहुंचा दी है। छुट्टी का संकेत देती स्कूल की घंटी, दो लोगों द्वारा हाथ मिलाना, अखबार में छपी हुई खबरें, मित्र को लिखा गया पत्र, प्रधानाचार्य जी को छुट्टी के लिए लिखा गया प्रार्थना पत्र भी संचार है, क्योंकि इन सब चीज़ों के माध्यम से हम अपनी बात या अपने संकेत दूसरों तक पहुंचा पाते हैं। मनुष्य या पशु पक्षी सभी को संचार की आवश्यकता है। संचार हमारे एक दूसरे से बनते संबंध व रिश्तों का एक माध्यम है, क्योंकि हम संचार के द्वारा ही एक दूसरे से संबंध बना पाते हैं। संचार के बहुत से रूप हैं: भाषण, हाव भाव, इशारे, लेखन, टेलीफोन, पत्र, टेलीग्राम, समाचार पत्र, किताबें, पत्र पत्रिकाएं, रेडियो, टेलीविज़न, कंप्यूटर पर इंटरनेट, ये सभी संचार के साधन हैं, क्योंकि इनके द्वारा ही हम अपनी बात और अपने संकेतों को दूसरों तक पहुंचा सकते हैं। माँ द्वारा तुम्हें जगाने के लिए हिलाना, तुम्हारी वर्दी से पता चलना कि तुम किस स्कूल में पढ़ते हो, सब्जी बेचने वाले की घर के बाहर लगाई गई आवाज़ भी संचार है। जन्म लेने के बाद बच्चे के रोने के साथ ही संचार की कहानी शुरू हो जाती है। माँ को बच्चे की ज़रूरतों का बच्चे के रोने से ही पता चलता है। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है वैसे वैसे अपने आसपास के लोगों से भाषा सीखता है। बच्चे के मुंह से निकलने वाली गूं गूं गा गा की आवाज़ें माँ माँ पापा में बड़े होते होते बदल जाती हैं।
बच्चों, आपने भी देखा होगा कि छोटे बच्चे बोल नहीं पाते हैं तो वो ऐसी ही आवाज़ें निकालते हैं और फिर जब वो बड़े होने लगते हैं तो अपने आसपास के लोगों से भाषा सीखते हैं और उसी भाषा को बोलते समझते हैं। धीरे धीरे बच्चा कितने सारे शब्द बोलना सीखता है और बाद में तो बच्चा वर्णों, अक्षरों से लेकर लंबे लंबे निबंध आदि सब कुछ लिख लेता है। पहले छोटे छोटे अक्षर सीखता है, फिर बड़ी बड़ी बातें करना और लिखना सीख जाता है। हमारे पूर्वजों द्वारा निकाली गई सबसे पहली आवाज़ खुशी या दर्द की थी। युद्ध में योद्धाओं की चीखें दर्द का और जानवरों के शिकार में शिकारियों की आवाज़ें खुशी का संचार रूप थीं। जब कहीं लड़ाई होती थी तो उसमें सैनिकों को जब चोट लगती थी, घायल होते थे, तो उनकी चीखें दर्द बताती थीं और जानवरों का शिकार करने पर शिकारियों को खुशी होती थी। जब प्राचीन समय में वर्ण नहीं थे, पहले वर्ण या अक्षर नहीं हुआ करते थे। संदेश भेजने के लिए चित्रों का प्रयोग किया जाने लगा। गुफाओं में चित्र बनाए जाने लगे, क्योंकि पहले आदि मानव गुफाओं में ही रहता था तो उसने गुफाओं में चित्र बनाने शुरू कर दिए। सबसे पहली गुफा चित्रकारी लगभग चालीस हजार वर्ष पुरानी है। ये चित्रकारी ऑस्ट्रेलिया, नामीबिया और फ्रांस में पाई गई हैं। फ्रांस के लेस्को जगह में पाए गए गुफा चित्र लगभग बीस हजार साल पुराने हैं और इन चित्रों में शिकार करते हुए लोगों को दर्शाया गया है। शिकार को दर्शाते ये चित्र रंगीन हैं। ये चित्र शिकारियों के हित के लिए बनाए गए होंगे। बच्चों, ये चित्र आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके का चित्र है। अब आते हैं लिखित शब्द पर। मानव चित्रों से वर्णों तक कैसे पहुंचा होगा? मानव ने सबसे पहले चित्र बनाना शुरू किया, फिर उसके बाद उसने अक्षरों और वर्णों को निकाला। चित्रलिपि की समस्या यह थी कि इनकी संख्या बहुत अधिक थी। बच्चों, जब हमें चित्र बना करके किसी को कोई बात समझानी होती है तो उसके लिए हमें कई सारे चित्र बनाने होते हैं और इन चित्रों को याद रखना बहुत कठिन था, उनके लिए भी कठिन था आदि मानव के लिए। बाद में अलग-अलग ध्वनियों के लिए अक्षरों का आविष्कार किया, फिर कुछ अक्षरों को जोड़कर कई शब्द बनाए जा सकते थे और ये हमारे पहले वर्ण थे। सुमेर वासियों ने प्रारंभिक लिपि का आविष्कार किया। बच्चों, भाषा को जब हम लिख देते हैं तो उसको लिपि कहते हैं। तब इसका इस्तेमाल मंदिरों का लेखा जोखा यानी हिसाब किताब तथा व्यापारिक दुकानदारों का हिसाब किताब रखने के लिए किया जाता था। वे सरकंडे से इस लिपि को चिकनी मिट्टी पर लिखकर धूप में सुखाते थे। सिंधु नदी के पास हड़प्पा सभ्यता में भी इस प्रकार की लिपि मिट्टी की पट्टियों पर पाई गई है। सुमेर लिपि का चित्र आपको यहाँ दिखा दिया गया है। प्राचीन मिस्र की लिखित भाषा में प्रत्येक चित्र का संबंध किसी न किसी विचार या ध्वनि से था।
और चीन की प्राचीन लिपि लगभग चार हज़ार साल पुरानी है। इस लिपि का प्रत्येक अक्षर भी पेड़, चांद, सूर्य या किसी विचार का द्योतक था। यानी इस लिपि में कोई भी अक्षर था वो किसी न किसी चीज़ के बारे में बताया करता था। क्या आपको पता है कि भारत और यूरोप की अनेक भाषाओं का स्रोत एक ही है? भारत और यूरोप की कई सारी भाषाएं एक ही तरह से बनी हैं। उदाहरण के लिए राजा शब्द के लिए यूरोपियन फ्रेंच भाषा में रॉय, स्पेनिश भाषा में रे, इटालियन भाषा में री, लैटिन भाषा में रैक्स तथा भारतीय भाषा में राजा एक ही ध्वनि से उत्पन्न है। देखिए इन सब में रा रा की ध्वनि आ रखी है, इसका मतलब इन सब का स्रोत एक ही है। संस्कृत, हिंदी, पंजाबी, भोजपुरी, राजस्थानी, गुजराती, मराठी, असमिया, बंगला, उड़िया, पहाड़ी और कश्मीरी भाषा का उद्गम इंडो यूरोपियन भाषा परिवार से हुआ है। तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम जैसी दक्षिण भारतीय भाषाओं का उद्गम द्रविड़ भाषा परिवार से हुआ है। भारत के उत्तर पूर्वी राज्य जैसे कि मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा, मेघालय आदि की भाषाओं का संबंध सिनो तिब्बती भाषा समूह से है। कागज़ का आविष्कार पहली लिपि के तीन हज़ार साल के बाद ही हुआ था। तब लोग मिट्टी की पट्टियों, पत्थर या लकड़ी पर ही संदेश तराशते थे या फिर पेपिरस पौधे के तनों की पट्टी पर लिखते थे। और जब कागज़ का आविष्कार हो गया तो वो कागज़ पर ही लिखने लगे। बच्चों, यहाँ पर पाठ खत्म होता है। अब हम इसके अभ्यास के प्रश्नोत्तर कर लेते हैं। पहला प्रश्न है, संचार किसे कहते हैं? उत्तर है, जब हम किसी को कुछ संकेत देते हैं तो इसे संचार कहते हैं। प्रश्न दो देखिए, अपने दैनिक जीवन में संचार के पांच उदाहरण दीजिए। हमने पाठ में पढ़ा था कि दैनिक जीवन में संचार के पांच उदाहरण इस प्रकार हैं। छुट्टी का संकेत देती स्कूल की घंटी, दो लोगों द्वारा हाथ मिलाना, अखबार में छपी हुई खबरें, मित्र को लिखा गया पत्र, प्रधानाचार्य जी को छुट्टी के लिए लिखा गया प्रार्थना पत्र, ये सभी संचार के उदाहरण हैं। प्रश्न तीन देखिए, प्रथम अक्षर का उद्गम कैसे हुआ, यानी प्रथम अक्षर कैसे बना? उत्तर है, मनुष्य ने अलग-अलग ध्वनियों यानी आवाज़ों के लिए अक्षरों का आविष्कार किया। इस प्रकार प्रथम अक्षर का उद्गम हुआ। अब देखिए अगला प्रश्न मिलान करने वाला है। यहाँ भाषा का नाम दिया गया है और यहाँ भाषा समूह या परिवार का नाम दिया गया है। हमें इन भाषाओं को इनके भाषा समूह या भाषा परिवार से मिला देना है। हिंदी जो है इंडो यूरोपियन भाषा परिवार की है, स्पेनिश यूरोपियन की, तमिल द्रविड़ की और मणिपुरी सिनो तिब्बती भाषा परिवार की भाषा है। यहाँ पर ये हमारे प्रश्न उत्तर भी खत्म होते हैं। बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको हमारा भारत के और पाठ भी पढ़ने, देखने और सुनने को मिल जाएं।